हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल टच EXAM में फिर से एक बार स्वागत है। आशा है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। डियर स्टूडेंट, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ा खुशी भरा यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आया है, जो कि झारखंड कल्याण की तरफ से यहाँ पर निकल कर आया है। आप सभी लोग वेट कर रहे थे कि आईटीआई, आपको पता होगा आईटीआई और नर्सिंग का, अगर कोई झारखंड से कर रहे हैं या झारखंड के बाहर आईटीआई नर्सिंग कर रहे हैं, अगर झारखंड के कैंडिडेट हैं तो आप सभी लोगों को पता होगा कि आप लोग यहाँ पर ekalyan Scholarship इस बार यहाँ पर नहीं भर पाए थे, क्योंकि यहाँ पर कॉलेज अप्रूव्ड नहीं हुआ था। साथ ही साथ यहाँ पर ई कल्याण का ऑप्शन नहीं दे रहा था आईटीआई कोर्सेज में, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आया है उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो भी स्टूडेंट यहाँ पर आईटीआई में अध्ययनरत है या फिर आईटीआई में एडमिशन लेने वाले या फिर बीएससी नर्सिंग या फिर नर्सिंग में एडमिशन लेने वाले झारखंड या फिर झारखंड के बाहर, यानी कि इनसाइड द झारखंड और आउटसाइड द झारखंड, आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है। बेसिकली हुआ क्या था मैं आपको कहानी बता दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, आईटीआई यहाँ पर जो आपका 2022-23 सेशन का स्कॉलरशिप है वो यहाँ पर नहीं भरा रहा था। कुछ कॉलेज अप्रूव्ड भी हुए थे धनबाद के और कुछ कुछ कॉलेज अप्रूव्ड भी नहीं हुए थे। तो बेसिकली उनमें अप्लाई हो रहा था तो वहाँ पर अप्रूव्ड भी नहीं दिख रहा। फाइनली यहाँ पर देख लीजिए आईटीआई का जो नोटिफिकेशन है ekalyan Scholarship भरने का वो निकल कर आ गया है। बट कोई दिक्कत की बात नहीं, जो भी रीज़न है आप लोगों के हित में यहाँ पर खबर निकल कर आया है। क्या अपडेट है मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए डियर स्टूडेंट, ये नोटिफिकेशन है जो कि मैं आपको पढ़कर बता दूंगा ताकि आप सभी लोगों को क्लियर हो जाए। ये एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर विषय जो है वो आप देख सकते हैं विज्ञापन प्रकाशन के संबंध में, क्लियर है। ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया एक अगस्त दो हज़ार तेईस, यानी कि एक, एक दिन पहले निकाला गया, क्लियर है। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए क्या आपको लिख रहा है। उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग अंतर्गत प्रवेशिकोत्तर छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत झारखंड राज्य एवं राज्य से बाहर मान्यता प्राप्त नर्सिंग एवं आईटीआई, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर दो कोर्स का सिर्फ जिक्र किया गया है, वो आप देख लीजिए, नर्सिंग एवं आईटीआई, ठीक है। शैक्षणिक संस्थानों के लिए शैक्षणिक सत्र बाईस तेईस हेतु सूचना के प्रकाशन के संबंध विज्ञापन सामग्री तैयार की गई है, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि अनुरोध है कि उक्त विज्ञापन को राज्य एवं राज्य से बाहर सभी दैनिक समाचारों पत्रों हिंदी एवं अंग्रेजी में प्रकाशित करने की कृपा की जाए, क्लियर है। यहाँ पर देखिए जो भी नोटिफिकेशन निकालता है उसके बाद यहाँ पर जो न्यूज़पेपर होता है वहाँ पर आपका अपडेट किया जाता है ताकि सभी को पता चल पाए, किसी तरह से कोई वंचित ना रह पाए, क्लियर है। अब यहाँ पर देखिए जो अपडेट है, जो डेट है वो आप देख लीजिए, यहाँ पर क्या लिखा जा रहा है वो आप देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। झारखंड राज्य में राज्य से बाहर मान्यता प्राप्त नर्सिंग एंड आईटीआई, ध्यान से देखिए आईटीआई और नर्सिंग शैक्षणिक संस्थानों के लिए शैक्षणिक सत्र बाईस तेईस हेतु कल्याण पोर्टल पर पंजीकरण एवं अध्ययनरत छात्र छात्राओं हेतु आवेदन से संबंधित आवश्यक सूचना, यानी कि जो भी कैंडिडेट बाईस तेईस की सेशन वाले, एग्जाम्पल के लिए समझिए अगर 2022 में आप एडमिशन लिए स्टूडेंट तो आपका 2024 में कंप्लीट होगा, दो साल का कोर्स होगा। तो अगर आप 2021 में लिए हैं तो आपका यहाँ पर कब कंप्लीट होगा, तो तेईस में कंप्लीट होगा। तो बेसिकली आप देख लीजिए यहाँ पर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट है या फिर सेकंड ईयर स्टूडेंट है, आप दोनों के लिए यहाँ पर पोर्टल खोल दिया गया है। आप देखिए यहाँ पर आप देख लीजिए जो अपडेट है, डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए पहले यहाँ पर ऑनलाइन नहीं हो रहा था, बहुत सारे स्टूडेंट घबरा गए थे कि कैसे पढ़ेंगे। बहुत ऐसे भी स्टूडेंट है जो फुल्ली डिपेंडेंट है स्कॉलरशिप पे, स्कॉलरशिप नहीं आता है तो उनको घर से पैसा लगता है। बहुत यहाँ पर रिमोट एरिया से आते हैं, बहुत लोग के पास पैसे नहीं होते हैं, छोटे छोटे कोर्स करते हैं ताकि सरकार उनको मदद करे और बेसिकली यही होना चाहिए। क्लियर है। देखिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट डेट है वो आपको बता दे रहा हूँ। फर्स्ट में देखिए लिखा हुआ है शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ई कल्याण पोर्टल पर पंजीकरण हेतु आवेदन की तिथि क्या लिखी गई है, तो देख लीजिए 2 अगस्त 2023 से, ध्यान से देखिएगा 16 अगस्त 2023। ये आपका जो अपडेट है, ये वाला डेट जो है वो डेट आप छोड़ दीजिए। यहाँ पर देखिए ये जो डेट है ये आपका शैक्षणिक संस्थानों द्वारा, यानी कि जो आपका इंस्टीट्यूट है, ऑर्गेनाइजेशन है, वो अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे 2 अगस्त 2023 से लेकर 16 अगस्त 2023 के बीच में। क्लियर है। अब देखिए स्टूडेंट कब से अप्लाई कर पाएंगे, तो ध्यान से देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान से, क्लियर है, सेकंड वाला में कि शैक्षणिक सत्र बाईस तेईस हेतु छात्र छात्राओं के आवेदन प्रक्रिया की तिथि, यानी कि स्टूडेंट गर्ल्स या फिर बॉयज जो अप्लाई करेंगे स्कॉलरशिप के लिए वो आपका 20 अगस्त 2023 से 20 सितंबर 2023 या तक अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल आपके पास एक मंथ का टाइम है, बट मैं आपको एक ही चीज़ बताऊंगा, पहले अप्लाई करिएगा ताकि स्कॉलरशिप आपको पहले मिल पाएगा, क्योंकि यहाँ पे टेक्निकल यहाँ पर प्रोसेस चलता है, जो पहले अप्लाई करते हैं उनका एप्लीकेशन पहले जाता है। स्कॉलरशिप सभी को मिलेगा, बट जो पहले अप्लाई करेंगे that means उसका वेरिफिकेशन पहले होगा, that means उसको स्कॉलरशिप भी पहले मिलेगा। ठीक है, तो ये बात का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा कि जितना जल्दी हो सके, बीस तारीख को खुल रहा है, आप पच्चीस के अंदर अप्लाई कर दो ताकि आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस आगे कंटिन्यू रहे। अब जैसे यहाँ पर 20 सितंबर 2023 तक लास्ट डेट है, उसके बाद जो संबंधित शैक्षणिक संस्थान है यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर द्वारा छात्र छात्राओं के आवेदन का सत्यापन तिथि 20 आठ 2023 से, यानी कि जब आप अप्लाई करोगे उसी दिन से अप्लाई यहाँ पर है, और एक्स्ट्रा 10 दिन का टाइम दिया गया यानी कि 30 सितंबर 2023 तक यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है, यानी कि वेरिफिकेशन जो है कॉलेज वाले करेंगे। तो स्टूडेंट के लिए जो अपडेट है, ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ वो सिर्फ स्टूडेंट के लिए, तो दो नंबर जो कॉलम है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप जो अप्लाई कर सकते हो ekalyan Scholarship वो 20 अगस्त 2023 से लेकर 20 सितंबर 2023 तक कर सकते हो। अब यहाँ पर देखिए नोट में क्या लिखा हुआ है, काफी इंपॉर्टेंट बात है। नर्सिंग एवं आईटीआई शैक्षणिक संस्थानों के अलावा अन्य शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ई कल्याण पोर्टल पर पंजीकरण हेतु आवेदन देने पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। क्लियर है, देख लीजिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर आप आईटीआई और नर्सिंग के अलावा अगर आप दूसरा चीज़ कोई भी स्कॉलरशिप भरना चाहते हो तो वो आपका नहीं भराएगा। क्लियर है? क्योंकि उसका डेट ऑलरेडी 27 तारीख को ख़त्म हो चुका था। क्लियर है? तो यहाँ पर जो पोर्टल खोला गया है वो सिर्फ और सिर्फ किसके लिए खोला गया है? नर्सिंग एवं आईटीआई के लिए, जिनके लिए पहले पोर्टल नहीं खोला गया था, किसी कारणवश गवर्नमेंट यहाँ पर ओपन नहीं किया था, अब यहाँ पर ओपन कर दिया गया है। क्लियर है? तो अन्य कोई नहीं भर पाएंगे, सिर्फ आईटीआई और नर्सिंग वाले कैंडिडेट भर पाएंगे। क्लियर है? ये बात आपको दिया हुआ है। अप्लाई करने का प्रोसेस आप समझ लीजिए। अप्लाई करने का प्रोसेस नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर जाकर देख लीजिएगा। 1.2 लाख से प्लस व्यू है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर आप लोग का रिस्पॉन्स रहा और वीडियो बहुत अच्छी तरीका से मैं बना दिया हूँ पार्ट वाइज करके, ताकि आप अच्छे तरीके से अप्लाई कर पाओ। गलत तरीके से अप्लाई करोगे, गलत डॉक्यूमेंट अपलोड कर दोगे, दैट मीन्स आपका स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्कॉलरशिप भरना इंपॉर्टेंट नहीं है, वेरिफिकेशन के साथ साथ कंप्लीट स्कॉलरशिप लेना इंपॉर्टेंट है। सो डियर स्टूडेंट, मैं आपको यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आप अभी तक स्कॉलरशिप के लिए जो अप्लाइंग कैसे करेंगे इसका वीडियो नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दिया गया, आप जाकर देख लें, उसके बाद ही अपने घर बैठे अप्लाई करें या लोकल के इंटरनेट साइबर कैफे में जाकर अप्लाई करें। या साथ ही साथ मैं यहाँ पर झारखंड गवर्नमेंट को बहुत सारा थैंक्स कहना चाहूँगा कि आप सभी लोगों ने जो झारखंड के कैंडिडेट हैं आप उन लोगों के लिए सोचें और यहाँ पर स्कॉलरशिप ओपन किए, भले ही लेट से ओपन किए बट किए तो ज़रूर, स्कॉलरशिप तो मिलेगा। बहुत सारे स्टूडेंट का यहाँ पर राहत भरी खबर यहाँ पर निकल निकल कर आया है जो कि झारखंड गवर्नमेंट की तरफ से आया है। थैंक यू झारखंड गवर्नमेंट, आप लोगों ने इतना बड़ा कदम उठाया, इसके लिए थैंक यू. ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, आईटीआई में स्टूडेंट कौन एडमिशन लेते हैं, जो बहुत गरीब होते हैं, जो बहुत मतलब कमज़ोर होते हैं, जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, वो लेते हैं ताकि वो अच्छा आईटीआई का कोर्स कर पाए और वो फाइनली कुछ जॉब ले पाए। इसीलिए मैं थैंक्स करना चाहता हूँ। Thank for watching, have a nice day. अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहे।